नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Jitender है। दोस्तों, जैसे कि आप ये सामने जो पौधा देख रहे हैं, ये नींबू का पौधा है और इसको अभी एक साल भी नहीं हुआ है। मुश्किल से जो है आठ नौ महीने का है ये। और आप इसकी ग्रोथ देखिए, अगर मैं आपको दूर से थोड़ा सा ग्रोथ दिखाऊं तो ये देखिए, ज़्यादा बड़ा पौधा नहीं है। अगर मैं एक टहनी लंबी करके उसकी हाइट अगर आपको दिखाऊं तो मुश्किल से साढ़े तीन चार फुट का होगा। और बहुत अच्छी ग्रोथ की है इसने। और देखिए नीचे की जो ग्राफ्टेड प्लांट है ये ये देखिए आपको ग्राफ्ट यहाँ पर नज़र आ रही होगी, यहाँ से ग्राफ्ट था और बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है। बस मैं आपको थोड़ा कुछ बताना चाह रहा था, तो आज मैं इसकी प्रूनिंग कर रहा था कि जो अनवांटेड जो इसकी डालियाँ हैं, स्टेम्स हैं, जिसमें आप ये देख रहे हैं इसमें ना, आप देख रहे हो बहुत छोटे छोटे अगर कांटे हैं, अगर आपको दिखाई भी दे रहा होगा कहीं तो आ, किसी भी डाली पे देखेंगे आप तो कांटे बहुत छोटे छोटे से हैं, ज़्यादा बड़े आपको कांटे नज़र नहीं आ रहे होंगे जिस भी डाली पे नींबू लग रहे हैं। ये देखिए नींबू लग रहे हैं, लेकिन आपको कांटे नज़र नहीं आ रहे होंगे। अगर हैं भी तो बहुत बारीक कांटे हैं। और देखिए फल बहुत अच्छा आ रहा है, फूल भी आ रहे हैं, ये देखिए आप, फूल भी आते जा रहे हैं। और अभी सर्दियों का टाइम है, आज दो दिसंबर है। और ये देखिए नींबू, देखिए नींबू बहुत लग रहे हैं और काफ़ी तो नींबू हमने तोड़ भी लिए हैं। ये सर्दियों का फल है, बारहमासी नींबू का पेड़ है ये। तो मैं आपको एक बताना चाह रहा था, ये देखिए नीचे देखेंगे कुछ डालियाँ मैंने काट दी हैं। क्यों काटी हैं उनका ये रीज़न देखिए। ये देखिए आपको ये कांटे दिखाई दे रहे हैं इसमें, ये देखिए आपको कांटे दिखाई दे रहे होंगे इसमें, कितने बड़े बड़े कांटे हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये कांटे देखिए कितने बड़े बड़े कांटे हैं ये। ये देखिए, <coughs> ये देखिए कांटे देखिए आप। तो ये जो कभी भी आपके नींबू में, मौसमी में, कीनू में आपको लगे कि भी आपके पेड़ में तो यार इतने कांटे नहीं हैं, लेकिन इस ये इस डाली में इतने सारे कांटे कैसे आ रहे हैं, भले ही वो ग्राफ्टेड जहाँ से है उसके ऊपर से ही निकल रहे हों, लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा प्लीज़ इस डाली को, जो भी ऐसी डाली निकल रही हैं उनको काट दीजिए, जैसे मैंने काट दिए हैं यहाँ से। ये देखिए, क्योंकि ये इस पे फल नहीं लगेगा कभी भी। आप ये देख रहे होंगे ये जो तीनों डाली हैं, भले ही ये ग्राफ्टेड पार्ट से ऊपर है, ऊपर यहाँ से करीब करीब मैंने यहाँ से काटी है, मैं आपको अगर अब दिखाऊं भी आपको, ये देखिए, ये देखिए यहाँ से मैंने जो है ये यहाँ से मैंने काटा था इसे, यहाँ से मैंने काटा था इसे, यहाँ से एक काटा था और यहाँ से आप ये देख रहे हैं, ये यहाँ से एक काट दिया था। तो डाली यहाँ से काटी है। और मैं एक दूसरा नींबू भी दिखाऊंगा, उसमें भी ऐसा ही है। तो उसकी मैंने अभी काटी नहीं, मैंने सोचा मैं आपको एक, एक अपडेट दिखाऊं और फिर दिखाऊं, क्योंकि इन डालियों पे कभी आपका फल नहीं आएगा। ये सिर्फ और सिर्फ जो है ऐसे ही डंडी की तरह लगती रहेंगी, लेकिन इनमें फल कभी नहीं आएगा। फल जो पेड़ होगा उसमें कभी कांटा नहीं होगा। ये देखिए, ये नींबू देखिए, ये नींबू इनमें देखिए आप, आपको कहीं लग रहा है कांटा? कहीं आपको कांटा नहीं लग रहा होगा कि भाई कांटे हैं इन डालियों पे। जिस पे नींबू लग रहे होंगे उस पे कभी भी कांटे नहीं होंगे। ये देखिए, ये देखिए नींबू देखिए आप, फल देखिए, ये देखिए, ये देखिए फल देखिए, ये देखिए, ये देखिए। तो आपको मैं अभी जो है दूसरा पौधा दिखाता हूँ अपना नींबू का, सेम वैरायटी का है। चलिए दिखाता हूँ एक मिनट, ये लेके चलता हूँ आपको, एक मिनट। ये जो है मेरे सारे फ्रूट्स के प्लांट हैं। ये सेब का है, ये अमरूद जो लाल अमरूद होता है अंदर से, ये आम का है। ये देखिए, ये एक नींबू देखिए, इस पर भी देखिए आप, ये भी जो है सात आठ महीने पुराना ही पौधा है। ये देखिए नींबू देखिए इस पर भी आप, और बहुत सारे नींबू लग रहे हैं। उससे थोड़ा छोटा है और देखिए नए फल भी आ रहा है। ये देखिए नया फल भी आ रहा है, ऐसा नहीं है फल नहीं है। फल देखिए आप, फूल देखिए, ये देखिए, ये देखिए, हर डाली पे जो है, जिस डाली पे जो डंगली जंगली डाली नहीं होगी उस पर बिल्कुल आपको फल नज़र आएगा। ये देखिए आप, ये देखिए। तो अब आप ये देखिए, ये डाली देखिए आप, इस डाली को देखिए, इसमें से नीचे से एक डाली निकल रही थी, वो मैंने जो है काट दी थी, यहाँ से, यहाँ से काट दी थी वो। और ये वाली जो डाली है इसमें कांटे देखिए आप, और भी मैं आपको दो तीन डाली दिखाऊंगा जिसमें कांटे दिखाऊंगा आपको। और ये देखिए, ये देखिए, ये जो डाली है ग्राफ्टेड है, ये भी पौधा यहाँ से ग्राफ्टेड था, ये यहाँ से ग्राफ्टेड था ये। तो ये ये जो डाली है ये देखिए कितनी लंबी जा रही है और कितनी जल्दी जल्दी ग्रो कर रही है। और आपको इस पर एक भी फल देखने को, फूल देखने को नहीं मिलेगा। ये देखिए नई नई ग्रोथ तो कर रहा है, लेकिन डाली नई ग्रोथ कर रही है, लेकिन इसमें आपको फूल नहीं मिलेगा। वहीं आप ये देखिए, इस डाली पे फूल देखिए आप, फूल देखिए, ये देखिए, नीचे देखिए, फूल है लेकिन इस डाली पे नहीं है। तो आपको क्या करना है, इस डाली को आपको कटर लेना है और इस डाली को जहाँ से आप मैक्सिमम काट सकें उसको काट दीजिए, ऐसे ये काट दीजिए। अब इसकी जो है आपको इस डाली की ज़रूरत नहीं है। इस डाली की ज़रूरत नहीं है। और डाली देखते हैं, ये देखिए, ये जो है इस डाली पे कांटे नहीं होंगे, अच्छी ग्रोथ कर रही है तो ये कांटे इसको छोड़ेंगे हम। सेम इस डाली पे भी आपको कांटे कम मिलेंगे और ग्रोथ अच्छी कर रही है तो इसको भी छोड़ देंगे। अभी आगे थोड़ा सा वेट करेंगे, लेकिन जिन डालियों पर आपको लग रहा है कि अभी कांटे हैं और ग्रोथ जो है कम कर रही है, ग्रोथ ज़्यादा कर रही है, एकदम से जो रॉकेट की स्पीड से ग्रो करती जा रही है, ऐसी डाली को ज़रूर काट देना चाहिए, क्योंकि प्लांट की सबसे ज़्यादा एनर्जी जो सकिंग जितनी भी एनर्जी जो होती है वो ये ऐसी डालियाँ सक कर लेती हैं, एकदम से उसकी सारी एनर्जी खा जाती हैं, जिससे कि पेड़ को जितनी एनर्जी या उसके फलों को जितनी एनर्जी चाहिए होती है वो नहीं होती, क्योंकि वो रॉकेट की तरह स्पीड से बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है, स्पेशली जो इसके जो है, ये मेरा मौसमी का पौधा है, इसमें अभी कोई फल नहीं लगा इस बार, ये भी ग्राफ्टेड है, ये भी ग्राफ्टेड है, लेकिन जब इसका कुछ होगा तो मैं आपको ज़रूर अपडेट दूंगा। एक और मेरा है वो भी मैं दिखाता हूँ। ये मेरा आम का है, ये एप्पल बेर का है, एप्पल बेर लग रहे हैं इस पर। ये मेरा मौसमी का है और ये जो है सीडलेस नींबू है। और देखिए आपको इसमें फूल नज़र आ रहे होंगे, ये देखिए ये सीडलेस नींबू है, इसका अब सीज़न आ गया है, अब इसमें नींबू फल फूल आने शुरू हो गए। और एक चीज़ और आपको दिखाऊं, ये देखिए आपको लग रहा होगा, दिखाई दे रहे होंगे पत्ते खाए हुए हैं, जो पत्ते जिसमें कीड़े होते हैं वो पत्ते खा जाते हैं। अब जैसे सर्दियों का टाइम है अभी तो नहीं खाएंगे, लेकिन जब बारिश के टाइम जो होता है वो सबसे ज़्यादा अटैक होता है उन कीड़ों का, तो आपको उन पे जो है दवाई छिड़कती है, लेकिन मैंने छिड़कता नहीं कोई दवाई इस पर, लेकिन आप नीम ऑयल और जो डिटर्जेंट होता है, लिक्विड डिटर्जेंट जो सोप होता है उस पर उसको आप यूज़ करके मिला के और अपने पेड़ पौधों पे डाल सकते हैं। मेरे को थोड़ा वक्त नहीं मिलता तो इसलिए थोड़ा सा मेरे पौधों को जो है कीड़े खा जाते हैं, आप ज़रूर डाल सकते हैं। तो ये सीडलेस एक नींबू की वैरायटी है, तो आप सिट्रस फ्रूट्स का ऐसे ख्याल रख सकते हैं और ज़रूर करें। धन्यवाद।